जहिन बने मातरा, बहुत आश्वागत है आपका टीम निश्रा पर तो आज हम एक टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं जो कि बहुत इंपोर्टेंट है for all the competitive examination that is tribal movements modern Indian history में tribal movements और उनके leaders कौन-कौन थे इनके बारे में UPSC level के जो exams हैं Basic Civil Services हो, CDA, CEAPF, NDA हो या फिर State Civil Services, SSECGL, SSECPO इन सब में पूछा जाता है direct question पूछा जाता है या तो सीधा-सीधा leader का नाम पूछ ले जाएगा या leader के नाम से पूछ ले जाएगा कौन सी movement है या चार movement है, चार leaders है, match the following type of question इस तरीके के question आपके पूछे जाते हैं अब problem अगें यही आता है कि कैसे याद रखें बहुत सारे नाम हैं, बहुत सारे leaders हैं, confusing रहता है तो उसी confusion को दूर करने के लिए हम लेकर आए हैं यह tricks का session, छोटा session होगा but important है, मैं बार-बार यह कहता हूँ कि इन sessions का मकसद आपकी recall value को बढ़ाना है आपके कही न कहीं memory techniques को बढ़ाना सीधा-सीधा आप याद रख पाएं अब यह तभी possible है जब आप इन tricks को regularly देखोगे revise करोगे regularly, simulate करोगे ताकि actual में आप जब paper में बैठे हों तो वो recall आप कर सके ठीक है जी, तो चलिए, शुरुआत करते हैं बहुत सारे बच्चे कहते हैं बहुत सारे एक्चली बच्चे कहते हैं सब कुछ समझ आ गया, सब कुछ समझ आ गया पर recall नहीं होता है ठीक है, so don't worry, any more it won't तो आज हम discuss करने वाले हैं tribal rewards और उनके leaders और obviously places also important किस जगा पर वो particular revolt हुआ, सबसे पहले बात कर लेते हैं चवार अप्राइजी ठीक है, 1776, मिदनापूर लीडर थे, दुर्जन सिंग ठीक है, अचा, mainly tribal rewards किसके लिए, क्यों थे, मतलब tribal rewards क्यों हो रहे थे, British time में, सीधा-सीधा Britishers का मकसद ये था, कि agriculture बढ़े, ठीक है, जंगल काटे जाए, वहाँ पर agriculture हो ताकि उनको revenue मिले, और उनका maximum काम यही था कि revenue maximization, profit maximization, अब जब tribals जो वहाँ पर सदियों से रह रहे हैं, उन tribals को वहाँ से खदेडा जाएगा, उनको कहा जाएगा कि जमीन आपकी नहीं है, जो forest produce हैं, वह आपका नहीं है तो सीधा सीधा वह revolt देखने को मिलेगा, लगभग लगभग पूरे भारत में, अलग लग जगा अलग लग समया पर ये tribal revolts आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है वह नॉर्थीस्ट हो, सद्रन इंडिया हो, eastern इंडिया हो, western इंडिया हो, central इंडिया हो, लगभग सब जगा ये देखने को मिलता है, तो चोर अप्राइजिंग, बिदनापूर तो, again, the idea is not to denigrate anyone, हमारे लिए easy है, चोर दुर्जन, दुर्जन का मतलब क्या होता है, दुर्जन, bad guy ठीक है, तो, चोर, दुर्जन तो, ये आपका हो गया, बिदनापूर जो कह सकते हैं के present day, जारखंड और Bengal का रीजिन जो है, ठीक है, वहाँ पर आपको ये अप्राइजिंग देखने को मिलती है लीडर दुर्जन सिंग थे, 1776 में, broad reason जो है मैंने आपको बता दिये, next आता है पहाडिया rebellion, 1778 महल hills, ठीक है, या राज महल hills, ठीक है, simply कहें तो so, राजा जगनाथ पहाड सबसे उपर होता है जगनाथ, जिनको हम lord of the universe कहते हैं, वो भी क्या है, सबसे उपर है, ठीक है, तो पहाड के उपर जा रहे हैं, और lord of the universe, universe top पर कौन है, जगनाथ है, अच्छा, अब ये पहाड़ी rebellion के बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ again, that is the region जारखंड और जो राजमेल hills वाला region, उसमें exactly यही हुआ, कि जो tribals से उनको खदेडा गया, उनको कहा गया कि यह जमीन हमारी है, और इस पे agriculturalists settle down किये गए, जो plain areas से थे, money lenders आते हैं, जिनका withdraw करते हैं, tribals, बट अब अंग्रेज क्या करते हैं, कुछ tribal leaders को अपनी तरफ करते हैं, बट जैसे ही tribal leaders ने अंग्रेजों का साथ दिया, तो उनकी जो leadership थी, वही question में आगी, by the tribals, मतलब उन्होंने सिधा-सिधा यह कह दिया, कि तुम तो सरकारी बंदे हो गए, तुमने रिश्वत खा ली एक तरीके से, ठीक है, अब हम तुम्हारी leadership को नहीं मानते हैं, तो यह उतना था, तो धीरे-धीरे यह जो tribals है, और interior इलाकों में जो है, transfer होने लगे, या कह लिजिए, और interior इलाकों में जो है, जाने लगे, ठीक है, और यहाँ पर पहाडी लाकों में, interior इलाकों में, यह settled down होने लगे, तो इसके leader थे, राजा जगर्नाथ, ठीक है, पहाड, पहाड के उपर, सबसे उपर, कौन है, जगनात है, ठीक है, so lot of the universe, next आता है आपका भील अपराइजिंग, ठीक है, भील अपराइजिंग, खांदेश हिल रीजन, जो की महाराश्रा, गुजरात का रीजन है, 1870 to 1819, again वो रिवोल्ट करते हैं, 1925 में, 36 में, 46 में, तो यह मतलब, एक बड़ा constant phenomenon था, ठीक है, इसके leader कौन थे, गोविंद गुरु, ठीक है, गोविंद गुरु, इसकी trick है, गोभी, ठीक है, तो गोभी क्यों, भी, भी, भील हो गया, यहां से भील हो गया, और गोविंद गुरु, ठीक है, गोविंद गुरु, ठीक है, गोभी इसके trick होगी, गोविंद गुरु, और भी से हो गया, भील, ठीक है, तो भील, एक्चल में सबसे बड़ी tribe भी, आज के present time में भी, सबसे बड़ी tribe भारत में भील ही है, अगर numbers के recording हम देखें दो ठीक है, next आता है आपका whole moment, ठीक है, whole moment देखो, इसमें मैं आपको बार-बार बता दे रहा हूँ, कि tribal movements बहुत important है क्योंकि हमारी जो history है, वो बहुत ज़ादा दिल्ली-centric है, और वो उस पे question यो PSE नहीं पूछ रहा है question पूछ रहा है, इस तरीके के all across the India क्या-क्या movements हुई है, इस पे ज़्यादा question पूछ रहा है, okay, whole moment 1820 to 1837, Singh movement छोटा नंगपूर एरिया में, ठीक है इसमें राजा थे, राजा पराहट, ठीक है तो ये हो गया, परे हो, ठीक है गाना भी है पंजाबी में किस-किस ने सुनाया है, एक बार जरूर लिखना thumbs up करके, परे हो जा सोनी सडी रेल के डी आई, ठीक है दूर हो जा, परे हो जा मतलब stay away, ठीक है, ठोड़ा सा that's kind of a पंजाबी word या North India में आपको ये word देखने को मिलेगा, so whole movement, ठीक है हो, so parahat से परे हो, ठीक है तो ये याद रहेगा आपको, whole movement कौन थे leader, राजा परहट, कहाँ पर सिंग्भूम, छोटानापूर, again, the same reason, broadly the same reasons, कि tribal areas में आ रहे हैं, उनकी lands को जो है capture कर रहे हैं, उनके forest produce को, so that is the broad reasons, रामोसी uprising, ठीक है, 18, 22 to 29, Western Ghards यहाँ पर leader थे, चितोर सिंग of सतारा, ठीक है, चितोर सिंग of सतारा, और भी leader से, पट यह सबसे बड़े leader थे, चितोर सिंग, अब यहाँ पर आपका आता है, चित्रा मौसी, ठीक है, चित्रा मौसी, तो मौसी, मौसी, मौसी से रामोसी ठीक है या फिर आप यहां पर भी देख सकते हो रामोसी चित्रा मौसी सो रामोसी और चित्च से क्या हो गया चित्तूर सिंग ठीक है चित्तूर सिंग हो गया ठीक है चित्रा मौसी चित्तूर सिंग और मौसी से रामोसी ठीक है रामोसी अप्राइजिंग वेस्टर तो कोल का हमने फुल फॉर्म बना लिया की ओपीनियन लीडर कौन है जो उपीनियन देते थे चीजों के बारे में बताते थे गौतम बुद्धा तो बुद्धा से बुद्धो बुद्धो बगत एंड हिस मदारी भगत ठीक है बहगत मतलब कोई किसी का जो चेला होता है भगत होता है ठीक है मदारी ठीक है मदारी भगत तो मदारी से मदारा महतो हो गया भगत से जो भगत ठीक है जो भगत ठीक है तो की ओपीनियन लीडर कौन है बुद्धा है और उनके मदारी भगत ठीक है तो यह आपकी ट्रिक हो गई कोल रेवीलियन छोटा नाग पर प्लेटिव नेक्स्ट आता है कौंड रेविलियन 1837-256 उडिशा वाले रीजन में ठीक है यहां पर एक छोटी से स्टोरी ज़रूरी मेंचन है यहां के लीडर थे चक्रा बिसोई ठीक है चक्रा बिसोई और मरिया एक प्राक्टिस थी जिसको अंग्रेजों ने बंद करने की कोशिश की यह भी एक कारण था कि कहीं ना कहीं उन्होंने का कि आप हमारे ट्रइशनल प्राक्टिस में रिच्टिस्टिक प्राक्टिस में दखल अंदाजी दे रहे हो अब अंग्रेजों का ये viewpoint था कि ये human sacrifice जो है it is against the ethics ठीक है of human values तो यहां पर मारिया के बारे में सोचता हूँ तो चक्कर आते हैं खोया खोया सा लगता है ठीक है मारिया के बारे में तो मारिया इसलिए रखा है कि मारिया practice से आपको याद रहे ठीक है मारिया के बारे में तो ये बाई साब जो है परिशान है लड़का परिशान है मारिया को प्यार करता था ठीक है उसके बारे में सोचता है तो चक्कर आते हैं ठीक है तो यहां पर मारिया से ये practice हो गई चक्कर से चक्रा भी सोई ठीक है चक्कर से चक्रा भी सोई और खो सारा से चौबिस पच्छी साल की एज ग्रूप में है तो वो रिलेट कर सकते हैं इस ट्रिक से बहुत ज्यादा है चलो मारिया के बारे मैं सोचता हूं तो चक्कर चाहता है तो मारिया से मारिया प्राक्टिस हो गई चक्कर से चक्र भी सोई खोया से खौंड रेविलियर आगे है जिसको हम अपना एरिया कह सकते हैं ठीक है बट धीरे धीरे क्या हुआ उनसे भी जादा अगवाई करने की कोशिश की ब्रिटेश की ब्रिटेश का बात क्लियर हंडा था पैसा चाहिए था ठीक है मैक्सिमम प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन रेविन्यू अब उन्हों ने भी ब्रिटेश के खिलाफ धावा बोल दिया ठीक है तो जहां पर सिद्धो और कानों बड़े लीटर सुभर कर आते हैं तो काना सीधे शंत नहीं थे चतुर थे ठीक है काना मतलब बच्पन की हम जो काना की सुरी सुनते हैं ठीक है तो ये शोदा माईया, ठीक है, माखन चोर, ठीक है, that whole story, कानहा सीधे संत नहीं थे, चतुर थे, ठीक है, तो यहाँ पर कानहा से हो गया आपका कानहू, सिधो से हो गया सीधे, और संत से हो गया आपका संथाल, सीधे से सीधो और कानहा से कानहू, सीधो और कानहू संथाल, कानहा सीधे संत नहीं थे, चतोर थे. ओके नेक्स आता है नायकडा रेबिलियन 1868 गुजराथ के रीजन में तो यहाँ पर लीडर थे रूप सिंग जोरिया भगत तो रूप सिंग जोर से नहीं काइदे से काम करता है ठीक है धीरे से अराम से कई लोग होते ना बहुत अराम से बहुत समय लेके अपना काम करते है ब बहुत अच्छा काम करते हैं ठीक है तो यह है डूसी तो Chief Nick हो गया जोर से जोरिया भगत हो गया नहीं ठीक है जोर से नहीं काएदे से चाहिशlit से काम करते तो नहीं से हो गया नाई क्ड़ ठीक है न retire looking ठीक है नहीं से क्या होगा है नायकडा रेविलियन रूप सिंग जोर से नहीं काईदे से काम करता है ठीक है चलो तो नेक्स्ट आगे आपका खारवार ठीक है खारवार 1868 74 18 अच्छा अब ये ना मैंने जब इसको चेक किया मैं को को अथेंटिक सोर्स नहीं मिला इयर का इसलिए मैंने इयर यह सारे मेंचन कर दी है कई जग आपको 68 मिल रहा है 74 मिल रहा है तो जस्ट वैसे एयर बहुत कम मजे में चलता है ठीक है तो जीवन क्या है मजे में चलता है भागय Applicant अगर ह्खरा है तो जीवन मजे में है तो भागय से क्या हो गया भागीरत ठीक है खरा से हो गया खारवार ठीक है और मजे में है तो मांजी ठीक है मांजी वैसे एकी नाम है भागीरत मांजी तो वैसे भागीरत मांजी याद रखेंगे खरा से खारवार हो गया बट मजे से भी आपको मांजी याद आ जाना चीए ठीक है तो य ना सोना मुंडा ते चलिए मुंडा रेविलियंट 8099 900 छोटानागपुर बिरसा मुंडा भगवान बिरसा मुंडा ठीक है इनके बारे में बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है नवंबर का एक पर्टिकलर दिन है जिस दिन हाँ जी जन जाती है गौर अफ दिवस मनाया जाता ह है अब कौन सा दिन है वो आप कमेंट सेक्शन box में लिखेंगे नवंबर के मैंने में कौन सा दिन है सीदा सीदा फैक्ट है ये भगवान बिरसा मुंडा ठीक है तो यहाँ पर आई थिंग बहुत इजी है मुंडा रेविलियन बिर्शा मुंडा तो आई थिंग याद मुंडा मुंडा ठीक है ओके नेक्स आता है कोया रेविलियन कोया रेविलियन 1879-80 एस्ट गुदावरी एरिया अंदरप्रदेश में और सम रीजिन्स अफ मलकानगीरी ऑल्सो कोया रेविलियन तो यहाँ पर लीडर थे राजा अनंतियार तोमा सोरा कोयास जो ये तोमा सोरा थे इनको कोयास जो हैं किंग ओफ मलकानगीरी ओडिशा में रीजिन है किंग ओफ मलकानगीरी भी कहते है ठीक है तो कोई-कोई अनंत तमन्नाय रखता है ठीक है अनंत तमन्नाय र तुमना से तोमासोर्या ओगया तमना या तोमासोर्या ठीक है similar sounding है तो यह हो गया आपका कोया रेहेमिलियन ठीक है तो इस्ट घुदावरी एरिया मतलब इस्टरं पार्ट उडिश्व और आंधर-प्रदेश का overlapping area. Next आता है बस्तर, सद्रन चतिसगाड, बस्तर का रीजन, चतिसगाड का सद्रन रीजन, बस्तर रीजन, ठीक है, जगदलपूर जहां की capital है, बस्तर district की, so revolt है 1910 में, जगदलपूर, जगदलपूर जो की capital है, बस्तर, अभी भी बस्तर district जगदलपूरी है, लीडर कौन है, गुंडा धुर, ठीक है, गुंडा धुर, अब यह गुंडा शब्द जो है, नौर्थ इंडिया में, इट्स लाइक ठीक है, ठीक है, पुलिस वाला गुंडा मुवी भी आई थी एक बार, ठीक है, तो यहां से हमारी ट्रिक है, प्लीस दोंट फिल बाड, एनिवन फ्रम दाट परडिलर प्लेस, वी डोंट है अनी इंटेंचन तो हट एनिवन, तो बस्ती का गुंडा, ठीक है, तो बस्ती बस्तर हो गया, गुंडा धुर, गुंडा धुर, ठीक है, इस तरीके से पूरा नाम है, चलिए, नेक्स्ट है, ताना भगत, ताना भगत, 1914-1919, छोटा नागपुर, ठीक है, औराओं, औराओं को, अगें, इट्स ट्राइब, औराओं, सरनेम है, बहुत सारे, जो है, जारकंट, चत्राइब, पर्टिकल रीजन में, आप देखेंगे, बहुत सारे, अराओं, जो है, सरनेम के, आपको बहुत सारी, मतलब, ट्राइब है, बहुत फिमस ट्राइब है, अराओं सेट्स, जात्रा भगत, तूरिया भगत, जात्रा भगत, तूरिया भगत, चो अच्छा, तूरि से होगा है, तोरि, ठीक है, तो यात्रा के समय पर, अब मेरे को कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखना, कौन-कौन है जिनको बच्पन में, जब मम्मी घिया, तोरि, टिंडे बनाती थी, तो बड़ा परिशान हो जाते थी, यह नहीं यह निखाएंगे हम, ठीक है, तो मतलब बड़े होने के बाद, ठीक है, अच्छा लगता है, बट बच्पन में बहुत वो लगते थी, बड़ी सैड लगते थी सबजी आप, तो याट्रा के समय में, तोरि की सबजी तन के लिए अच्छी होती है, और ममी हमेशा यह बहुत थी, यह बहुत अच्छी है आपके लिए, सेहब के लिए बड़ी जाती है, तो यात्रा से जात्रा, त्यात्रा similar sounding, तोरि, तोरिया से तूरिया, ठीक है तूरिया तन, तन के ताना भगत, ठीक है तन से ताना भगत, तो यात्रा के समय तोरी की सबजी तन के लिए बहुत अच्छी है, बना हलकी सबजी है, ट्रेवलिंग में दिक्कत नहीं होती है, ठीक है, तो यह ओक है यात्रा से जात्रा भगत, तोरी से तूरिया भगत, तन से आना भगत नेक्स आता है चेंचू अप्राइजिंग चेंचू अप्राइजिंग नला मला हिल्स आंदरबरदेश का रीजन ठीक है 1921-22 इसमें लीडर थे हनुमंता ठीक है हनुमंता तो हनुमान जी के आगे चू की आवाज भी नहीं कर सकता था कोई ठीक है अनुमान जी के सामने चू की आवाज भी नहीं कर सकता था कोई तो चू चेंचू ठीक है चेंचू हनुमंता ठीक है ठीक है तो यह होगा आपका नला मला हिल्स आंदरबरदेश नेक्स आता है रंपा रेबिलियन ठीक है रंपा रेबिलियन अंदरपरदेश में अलूरी सिताराम राजू अगर आपने I hope one of the most famous movies of अगर मैं इंडिया की बात करूं RRR ठीक है RRR तो रामचरन ने जो रोल प्ले किया है वह अलूरी सिताराम राजू का ही रोल प्ले किया है मतलब उससे इंस्पायड है ठीक है उसी से इंस्पायड है तो यहां पर रंपा से राम ठीक है राम और अलूरी सीता राम सीता राम तो राम सीता ठीक है तो इनके राम नाम में भी राम है रंपा ठीक है स वेरी कंप्लीट इन इटसल वेस कंप्लीट स्वरंपर एविलियन आंध्रा अलूरी सिताराम राज्जू आरारार मूवी और रामसीता ठीक है जी नेक्स आता है अहोम रिवोल्ट 1828-1833 असाम देखो यह हुआ था बर्मा वार एंगलो बर्मा वार ठीक है अब जब बर्मा के साथ वार हुई बेसिकली इससे पहले तक जो है लगभग 600 सालों तक अहोम किंग्डम का शासन था इवन अहोम किंग्डम ने मुगलों तक को जो है मतला कहते है न कि उनके दान खटे कर दिये थे ठीक है लचित बॉर्पो खान वन अंदा फेमस मिलिटरी कमांडर्ज ठीक है सीधा सीधा कोश्चन है आपका लिचब परपोखान कौन थे अब आते हैं कि जब डिकलाइन हुआ होम्स का ब्रिटिशर आ चुके थे नौर्ट इस का एरिया था तो उनका ध्यान गया बर्मा की तरफ अब अच्छा इस से पहले बर्मा ने इस पे कबजा करने का बटंग्रेज अगेन ठीक है जैसे वह वरताब करते थे अपने बात से मुकर गए उनका उनकी कोशिश थी कि यह इस पर्टिकलर क्योंकि यह बहुत रिसोर्स फुल रिच रिच रिज़िजन है यह पूरा का पूरा जो अभी असम प्लेंज हैं तो इस इस रिच रिज़िजन को उन्होंने कैप्चर करने की कोशिश की जिसका विद्रो हुआ ठीक है अहोम रिवोल्ट हुआ ठीक है तो लचित वरकोखान का जो लड़ाई है या कह लीजे वो मिलिटरी कमांडर रहे हैं वो मुगलों के समय पर रहे हैं डोंट कन्ट्यूज या ऐसे भी अगर आप देखेंगे ओम आ रहा है दोनों में ओम आ रहा है गोमधर अम अहोम ठीक है तो ओम का धारन करना चीव न को धारन करना ठीक है तो आपने ओम धर ठीक है धारन करना ओम ठीक है चलिए नेक्स्ट आता है मैं बीच-बीच में थोड़ा स्टोरी बताता चल रहा हूं ताकि आप रिलेट कर सके खासी रिवोर्ट 1830 जन्तिया हिल्स इसके लीडर थे तिरोट सिंख सायम दरूलर अफ नुनकलो और भर्मनिक मेघालिया रिजिजन में अच्छा अब इनका भी कानी यही है कि खासी गारो खासी जन्तिया मेघालिया में हम तीन हिल्स देखते हैं गारो खासी जन्तिया तो गा जो वहां के कैए लोकल राजा हैं तो यहां पर तिरोध सिंह तो अब मैं क्या इसका ट्रिक क्या है Meghाल के तीरत जाते वक्त मुझे खांसी हो गई ठीक है 16 ha तो मेखालया गया 10 से क्या हो गया 0 तिरॉथ संush कोविड के समय पर सब लोग क्या गारे करो गडारे करो ठीक है गडारे करने से खांसी जाती है ठीक है तो मेघालय में तीर ambush जातए वक्त मुझे खांसी होगे ठीक है खांसी से 6दैषि रिवोर्ट और तीरन से तीरॉथ संच नेक्स आता है सिंगफोज रेबिलियन ये लिस्ट बहुत इग्जॉस्टिव है बहुत जगा से ढूंड के ये कंपाइलेशन की गई है ताकि आपका कुछ भी ना छूटे ठीक है इसको पढ़ने वाद लगभग लगभग सारी ट्राइबल मुवमेंट्स हमने कवर कर लिए औ सिंग को सुई से डर लगता है तो सिंग से हो गया सिंगफोज रेबिलियन और सुई से सुवा गौण साइग ये खासिय प्रैजिंग पिछले वाली फोटो है और सिंगफोज रेबिलियन ये अर्णाजल प्रदेश भाला पटिकलर एलिया है नेक्स आता है कूकी या कूका देखो दो हैं यहाँ पर, एक कुकी रेविलियन है मनिपूर में भी, कुकी ट्राइब है, जो अभी लास्ट एर अगर आपको याद हो, कुकी और माइटीज, कुकी नागाज और माइटीज के बीच में कंकलिट था, वो अलग चीज है, वो भी एक है कुकी रेविलियन तो इसके लीडर थे गुरु राम सिंग, आम्ड रिवोल्ट था ये नामधारी सेक्ट आफ सिक्स का, तो गुरु राम सिंग जो है, इनके लीडर थे, तो इसके ट्रिक क्या है, गुरु का आदर करें, क्योंकि गुरु राम समान होता है, ठीक है, गुरु राम समान होता है, ठीक है जी वैसे भी हमारी केली जे शिक्षा पद्दती में हमारे कल्चर में गुरू का समान बहुत किया जाता है सो गुरू का आदर करें, गुरू से गुरू राम सिंग, क्यूंकी, क्यूंकी से कुकी, क्यूंकी, कुकी, ठीक है, कुका, गुरू राम, वैसे इसमें भी गुरू आ गया, उसमें भी गुरू है, गुरू राम समान है, तो गुरू राम सिंग, ठीक है जी, चलो आगे, कुकी मनिपूर वाला तो यह इसमें एस सच कोई लीडर नहीं था 1979 इट इस अंगलो कुकी वार ठीक है अंगलो कुकी वार इसे कहा जाता है लॉंग पी जो की हुई आपकी मार्च 1917 से में 1919 नदल लगवग दो साल चली है कुकी पीपल अगेंस अब ब्रिटिश कलोनियल रूल इन द अखुरूल डिस्टिक में यह हुआ था आई गेट चांस तो सब इस पटिकलर इग्जेक्ली अखुरूल डिस्टिक आफ मनिपूर ओनली ठीक है मेरे को चांस मिला है बाइब बिंग पाट आफ ब्स तो यह है आपका कुकी रभीलिया 1917-1919 एंगलो कुकी वार अखुरूल ड रानी गैदिनल्यू नागा मुमेट इसको हिराका मुमेट भी कहते हैं क्या कहते हैं हिराका मुमेट भी ठीक है इसके लीडर जो थे वो गैदिनल्यू के कजन थे हाइफू जदोनांग ठीक है जदोनांग और उसके बाद क्या होता है कि जब इनकी डेथ होती है उसके बाद जो लीडर है 13 साल के उपर में रानी गेदेनलियू जो है इस मूव्मेंट को आगे बढ़ाती है फिर उनको जेल में डाला जाता है फिर आफ्टर इंडिपेंडेंस दो उससे पहले जो रानी टाइटल है ये दिया जाता है ज्वालन लहरू के दौरा ज्वालन लहरू कोशिश करते हैं British time में कि इनको जेल से बाहर लाया जाए ठीक है इनको जेल मतलब इनको जेल ना हो छोड़ दिया जाए बट नहीं successful होते है जैसे ही अजादी मिलती है तब इनको जेल से छोड़ा जाता है ठीक है तो नागा और नांग नाग बड़ा similar sounding है नागा नांग ठीक है गाड़ी हर एक moment पर रूक रही है मतलब खराब हो गया गाड़ी हर जगा रूक रही है ठीक है इस तरीके से तो गाड़ी से गया दे लिए हर एक हर एक का ठीक हर एक moment पर रूक रही है तो यह था छोटा सा session for tribal moments I hope आपको अच्छा लगा होगा disclaimer मैं दे देता हूं वैसे मैंन कई बार revise करेंगे अब revise करने में एक बार आपने देख लिया तो आपको revise करने में इसको 5 मिनिट से जादा नहीं लगेगा बट आपको इसको कई बार कम से कम 5-6 बार revise करना होगा ताकि वो active recall में आ सके subconscious memory से conscious memory में आ सके and जब आप question को देखो तो आपको याद आया अच्छा हो से क्या था ठीक है राम सीता कहां था ठीक है कहां पर हमने पड़ा था तो इस तरीके से आपका गाड़ी हर moment पे रुक जा रही है ठीक है तो वो सारी चीजों को आप recall कर पाए मुंडा मुंडा ठीक है तो ये तभी होगा जब आप actively recall करेंगे बंद कर देंगे फिर सोचें कि अच्छा वो वाली particular moment का क्या ट्रिक था ठीक है कैसे इसको recall करना है ताकि पेपर में जैसी आप options को देखें you can be able to answer that particular question thank you so much जाहिंग गंदे मात्रम बहुत बहुत धन्यावाद टेक क्या रहाए